दोस्तों आज हम बढ़ा छोटा ब्रबर और बढ़ते करम और घरते करम में जो आता है किस्चन मैथ का वह हम बताने जा रहा है देखे यह हम किस्चन लिख लिए 15.57, 30.26, 31.35 और 89.101 आप देखते हैं कि यहां से इसका अंतर कर देंगे इसका और इसका अंतर कितना हो गया? छो हो गया ठीक है इसका इसका अंतर कितना हो गया तो तीन हो गया इसका इसका अंतर कितना हो गया चार हो गया इसका इसका अंतर कितना हो गया तो बारा हो गया बारा हो गया ठीक है अब उसके बाद देखते हैं यह जी जितने रहगा 51 वटा 6 लिखेंगे जितना अंतर रहगा उतना यहीं 51 वटा 6 ही लिखेंगे 30 वटा 3 ही लिखेंगे 31 वटा 4 ही लिखेंगे 89 वटा 12 ठीक है अब इसको LCM ले लेंगे जितना नीचे वाला है उसको हम LCM ले लेंगे LCM लेंगे तो कितना जगा 12 आ जगा LCM कितना जगा 12 ठीक है अब जो LCM है उससे हम गुना कर देंगे उपर में तो कितना हो जगा 51 बटा 6 गुने 12 फिर क्या है 31 बटा 4 गुने 12 फिर है 89 बटा 12 गुने 12 यह 12 से 12 कट गया 4 से कट गये 4 3 12 3 से कट गये 3 12 6 से कट गये 6 12 इसका मल्टिप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा 102 इसका मल्टिप्लाई करेंगे 92 आ जाएगा इसका मल्टिप्लाई करेंगे 93 आ जाएगा आप कहेगा दोस्तों कि बड़ा कहेगा इसमें बड़ा ये हो जाएगा सबसे छोटा कुन हो जाएगा ये हो जाएगा आप कहता है किसमें बड़ते करम में लिखना है और घटे करम में पुछता है तो question हम सजा देंगे यहां से घटे करम में लिखेंगे तो 1 यहने 102 फिर क्या बान में लिखेंगे फिर 89 लिखेंगे ये घरते करम में आ गया उसके बाद भी पुछता है बढ़ते करम में तो बढ़ते करम में फिर लिख देंगे यहां इधर से चल देंगे वो गया बढ़ते करम में अगला केशन लेते हैं इसका इसका अंतर दो हो गया इसका इ तिरानवे बटा टू फिर कितना हो जाएगा संतानवे बटा टू फिर कितना हो जाएगा पचासी बटा टू फिर कितना हो जाएगा यह है एक आनवे बटा टू आप देखिए किसा आप में टूटू ही नि समान अंतर है तो डाइरेक्ट आप देखिए बाड़ा पूछ रहा ह तो बढ़ा कोन है, 97, यही 97 हो जाएगा, सबसे छोटा कहेगा तो कोन हो जाएगा, यही 85, 85 कहादेगा, अब बढ़ते करम में कहादेगा, तो आपको सजा दीजिये, घड़ते करम में कहादेगा, तो सजा दीजिये, बस इतना ही इससे qution आता है, थेंक्यू दोस्त, अगर जरूर करें कॉमेंट साथ में करें थैंक यू